Realme के बारे में बात करने वाले हैं तो सोचा कि येलो कलर का एक टी शर्ट पहन लूं, realme के साथ काफी ज्यादा कॉम्बिनेशन अच्छा बैठेगा। इस वीडियो में माध्यम से मैं कुछ क्रिटिसिज्म नहीं करने वाला हूं। मुझे पता है कि काफी सारे realme फैंस यहां पे बहुत सारे कमेंट्स आकर के डाल देंगे, लेकिन यहां पर मेरा एक कंस्ट्रक्टिव फीडबैक है जो मैंने personally as a Realme user मैंने फेस किया है। कुछ कुछ ऐसे Major Problems जो कि समय के साथ realme ने अभी तक नहीं बदला है और realme के सारे हैंडसेट्स में ये प्रॉब्लम देखने को हमें मिल रहा है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पूरा डाउट क्लियर होगा। जब भी आप realme के फोन्स खरीदेगा तो आपको एक आइडिया लगेगा कि ये फोन आपको लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, ये फीचर है या नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे कुछ Major Problems जो कि कॉमन प्रॉब्लम्स है सारे realme के फोन्स के साथ। सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पे realme का जो बिल्ड एंड डिजाइन, डिजाइन तो नो डाउट अभी समय के साथ अभी रिसेंटली कुछ चेंजेस हुए हैं, लेकिन अगर बिल्ड की बात करें तो बिल्ड अभी भी यहाँ पे realme प्लास्टिक या फिर पॉलीकार्बोनेट ही इस्तेमाल कर रहा है। वहीं अगर आप Redmi, Poco इन सबको अगर आप देखते हैं जो इसके कॉम्पिटिटिव, कॉम्पिटिटर्स हैं मार्केट में, ये ग्लास दे रहे हैं, लेकिन realme के अभी भी आप कोई भी हैंडसेट्स उठाओ ऑलमोस्ट 60 टू 70% हैंडसेट्स में आज के वक्त भी आपको पॉलीकार्बोनेट ही मिलता है। जीता जागता एग्जांपल है recently launched realme x7, realme 8, ये सारे जो फोन्स हैं इन सब में आपको पॉलीकार्बोनेट मिलता है। वहीं अगर आप Redmi की बात करें या फिर Poco की बात करें तो सभी में आपको ऑलमोस्ट यहाँ Poco X3 Pro को अगर हम छोड़ दें तो Poco और Redmi यहाँ पे सारे फोन्स में आपको प्रीमियम, अ, बिल्ड और डिजाइन देता है, जो कि यहाँ पे ग्लास आपको मिलता है। बाकी मेरा पहले भी मानना है और आज भी मेरा कहना है कि completely choice to choice depend है यूजर के लिए, लेकिन कंपनीज को यहां पर ऑप्शंस देने चाहिए जो कि realme अभी भी अपने हैंडसेट्स में नहीं दे रहा है। सेकंड चीज जो मैंने यहां पे नोटिस की है वो है इसका सीपीयू परफॉर्मेंस। जी हां, सही सुना आपने, सीपीयू परफॉर्मेंस इसलिए कह रहा हूं कि जो गेमर्स हैं इसे अच्छे से समझ पाएंगे। Realme अक्सर अपने फोन्स को यहां पर अगर मैं सीपीयू की बात करूं तो क्लॉकिंग स्पीड काफी ज्यादा लिमिटेड कर देता है, जिसकी वजह से कि परफॉर्मेंस ज्यादा दिखा सके, अंततः स्कोर्स ज्यादा ला सके। और इसका जीता जागता एग्जांपल है realme x7 का 800U, काफी अच्छा चिपसेट है, लेकिन यहां पबजी में हाई ग्राफिक्स पे आप नहीं खेल पाएंगे गेम। तो मुझे लगता है कि realme को ये जो थोड़ा जो धोखा वाली, ये धोखे वाली ही बात हुई, प्रोसेसर कैपेबल है लेकिन अपने आप को अच्छा दिखाने के लिए, स्कोर्स अच्छा लाने के लिए ऑन टू स्कोर्स यहां पर ये इसे क्लॉकिंग में कुछ घपला करता है, मुझे जहां तक लगता है। तो मुझे लगता है कि ये चीज यहां पे realme को रेक्टिफाई करना चाहिए, क्योंकि सिर्फ परफॉर्मेंस दिखा करके और जो एक्चुअल परफॉर्मेंस दे सकता है प्रोसेसर वो आप नहीं दे रहे हैं, यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं। अगली जो प्रॉब्लम यहां पर जो मैंने देखी है वो है इसके डिस्प्ले के साथ। ये बहुत अजीब सा मुझे लगता है कि अगर आप, अ, realme के सुपर एमोलेड को अगर आप देखते हो, वहीं आप Redmi के या Poco के सुपर एमोलेड आप देखो जो महंगे फोन्स में आते हैं, या फिर नो डाउट सुपर एमोलेड में भी काफी सारे वेराइटीज है। अब जैसे कि आप वन प्लस नॉर्ड का ही डिस्प्ले देख लो, लेकिन वन प्लस का 8 सीरीज 9 सीरीज के अगर आप डिस्प्ले देखते तो चेंजेस हैं। लेकिन realme के डिस्प्ले पे मैंने जो मेजरली मुझे दिखा, यहाँ पे realme X2 ले लो, X2 Pro ले लो, आप x7 ले लो, ये सारे हैंडसेट के जो डिस्प्ले है सुपर एमोलेड होते हुए भी यहाँ पर पंची कलर्स तो दिखते हैं, लेकिन वो सुपर एमोलेड वाली फीलिंग नहीं आती है। पंची कलर्स हैं, लेकिन आपको, आप जब उसको रेगुलरली यूज करेंगे, वहीं आप साथ ही साथ दूसरा हैंडसेट जब आप साथ में रख कर, रखेंगे तो आपको डिफरेंस क्लियरली दिखेगा कि एक रेडमी का जो नोट 10 सीरीज जो आपको सुपर एमोलेड दे रहा है वो आपको realme यहां पर नहीं देता है वैसे डिस्प्ले की क्वालिटी। तो मुझे लगता है कि थोड़ा डिस्प्ले पे इनको वर्कआउट करना चाहिए। सुपर एमोलेड दे तो रहे हैं, लेकिन कौन सा सुपर एमोलेड है भगवान जाने, क्योंकि मुझे भी काफी बार मैं कंफ्यूज कर जाता हूं कि भाई ये सुपर एमोलेड भी है या नहीं है। बाकी आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगली प्रॉब्लम जो realme हैंडसेट्स के साथ जो अक्सर देखा गया, शुरू से लेकर के 2018 में लॉन्च हुआ था realme india में, और तब से लेकर के अभी तक जो प्रॉब्लम्स है, एक Common problem है इमेजेस को सैचुरेट करना। जी हाँ, कैमरा से आप जो भी यहाँ पे पिक्चर्स क्लिक करते हैं, realme के ऑलमोस्ट सारे हैंडसेट्स में आपको सैचुरेशन दिखता है। तो ये एक बहुत अजीब मुझे लगा। अगर आप इतने वैरायटीज लॉन्च कर रहे हैं तो डेफिनेटली ये भी एक ऑप्शन होना चाहिए जहां नेचुरल इमेजेस दिखे, ना कि बनावटी इमेजेस, जो कि मुझे अजीब सा लगा कि realme इतना कुछ यहां पे कर रहा है लेकिन अभी तक पोस्ट प्रोसेसिंग पे उतना अच्छा काम नहीं किया हुआ है, जिसकी वजह से जो इमेज की क्वालिटी है वो अभी भी सेटिस्फैक्ट्री लेवल की नहीं मिलती है। जो अगली प्रॉब्लम है वो है realme का बल्क में हैंडसेट्स का लॉन्च करना। मतलब एक हैंडसेट मार्केट में आता नहीं है, तब तक दूसरे की टीज आ जाती है, तीसरा तब तक लाइंड अप होता है। तो इतना सारा हैंडसेट है, अगर आप देखो इनका 10,000 के अंदर का सेगमेंट और लगभग 25,000 तक के सेगमेंट में तो ढेरों हैंडसेट्स हैं। कुछ कुछ हैंडसेट्स में तो इतना ज्यादा ड्रास्टिक चेंजेस है या डिफरेंस है स्पेसिफिकेशंस में कि काफी बार कंफ्यूज कर जाएगा एक कंज्यूमर की कौन सा लूं या नहीं लूं। इसका अगर मैं बात करूं तो यहां पर Realme Narzo 30 Pro एक काफी अच्छा हैंडसेट है। वहीं realme x7 अगर आप देखते हैं तो ज्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है प्राइसिंग में, लेकिन यहां पर आप कंफ्यूज कर जाएंगे कि दोनों में से कौन सा हैंडसेट लें। तो मेरा ये पर्सनली मानना है कि realme जब भी यहां पे कोई हैंडसेट लॉन्च करता है तो थोड़ा स्पेस देना चाहिए और कंज्यूमर को समझने का मौका देना चाहिए कि भाई आपने जो लिया है वो सही लिया है। क्योंकि अभी अगर मैं बात करूं तो realme x7 यहां पर काफी अच्छा हैंडसेट, काफी अच्छा बिका, नो डाउट प्रोसेसर काफी बढ़िया है, लेकिन लिमिटेड परफॉर्मेंस आपको मिलता है। बहुत ही उसको मतलब एक बोलूं तो फिर उसको काफी ज्यादा क्लोज्ड एंडेड कर दिया है, आपको परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं देखने को मिलता है। लेकिन साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो realme का और भी सीरीज है, नार्जो सीरीज है, यू सीरीज है, बहुत सारे एक्स सीरीज है। मतलब बंदा कंफ्यूज कर जाए कि भाई मैं कौन सा हैंडसेट लूं। एक बंदा लेता है तब तक दूसरा हैंडसेट लॉन्च हो जाता है। तो ये चीज मुझे लगता है realme को एज ए कंज्यूमर पॉइंट समझना चाहिए कि एक फोन जब भी वो लॉन्च करता है थोड़ा स्पेस देने का। अभी रिसेंटली अगर मैं बात करूं तो realme का GT Neo भी टीज हो चुका है और वो भी आपको हफ्ते दो हफ्ते में इंडिया में देखने को मिल जाएगा, जो कि मुझे काफी अजीब लगा।
है ना ये अजीब वाली बात। आप एक हैंडसेट ले रहे हैं, पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं और उससे थोड़ा बेहतर आपको पंद्रह या बीस दिन या महीने भर में दूसरा हैंडसेट वही ब्रांड लॉन्च कर रहा है, तो काफी कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। I think Madhav Seth needs to understand this कि भाई ये चीज जो प्रॉब्लम है इसके ऊपर वर्कआउट करना चाहिए, बहुत major problem है। आप कंज्यूमर को चॉइसेस दे रहे हैं लेकिन चॉइसेस इतनी जल्दी जल्दी दे रहे हैं कि सामने कंज्यूमर कंफ्यूज कर जाए। जो अगली और ये सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम मैं मानूंगा, realme समय के साथ साथ यहां पर अपने पुराने हैंडसेट्स को भूलता जा रहा है। जीता जागता एग्जांपल है Realme X2 Pro। Phone काफी बढ़िया और तगड़ा था, प्रीमियम सेगमेंट का फोन था, लेकिन realme ui 2.0 अभी तक उसमें देखने को नहीं मिला है। ना ही ओपन बीटा, ना ही कोई अनाउंसमेंट है, सिर्फ एक क्वार्टरली वहां पर जो रोड मैप इशू किया है, रोड मैप दे करके यहां realme भूल चुका है कि इसे अपडेट देना भी है या नहीं देना है। तो अपडेट के मामले में नो डाउट रेडमी का भी कुछ वैसा ही हाल है, लेकिन realme यहां पर काफी ज्यादा पीछे है। जी हाँ दोस्तों, अगर वही बात करते हैं आप तो realme का एक जो मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है वो काफी गंदा है। जैसे कि आप रिसेंटली अगर आप देखेंगे तो realme के सी सीरीज में realme ui 2.0 दे दिया गया है, लेकिन realme x7 एक अच्छे स्पेक्स के साथ होने के बावजूद भी 2.0 उसमें अभी तक नहीं दिया गया है। नो डाउट आने वाले समय में मिल जाएगा, लेकिन आउट ऑफ द बॉक्स इन्हें देना चाहिए था, क्योंकि realme 8 एक अच्छा स्पेक्स के साथ नहीं आता है। फोन काफी ज्यादा फ्लॉप हो चुका है, इसकी वजह से आप देखेंगे कि टीवी पर भी एड्स आ रहे हैं। realme क्यों नहीं realme x7 का एडवर्टीजमेंट करता है, क्यों नहीं अपने दूसरे हैंडसेट्स का एडवर्टीजमेंट करता है? realme वैसे हैंडसेट्स का एडवर्टीजमेंट करता है जहां पर उसे पता है कि उसने कॉम्प्रोमाइज किया है अपने मैन्युफैक्चरिंग में या फिर उस पर्टिकुलर फोन के साथ। तो realme की काफी बड़ी ड्रॉबैक है कि realme यहां पर ऐसे फोन्स को अपडेट पुश करता है जो उसे पता है कि मार्केट में ये उतने अच्छे स्पेक्स के साथ नहीं लॉन्च किया गया है, उसको सेलिंग पॉइंट बनाने के लिए realme यहां पर अपने लेटेस्ट सॉफ्टवेयर को डाल के दे रहा है। लेकिन वहीं एग्जिस्टिंग हैंडसेट्स जो मार्केट में है जो काफी अच्छे स्पेक्स के साथ है, realme ने अभी तक उनको realme ui 2.0 नहीं दिया है, जो कि एक बहुत बड़ा फ्लॉज है। बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगली जो प्रॉब्लम मैंने यहां पर देखे, दो चीजें एक कॉमन देखी गई है, सारे हैंडसेट्स में ये नहीं देखा गया है लेकिन बहुत सारे हैंडसेट्स में पाया गया है। realme यहां पर दो चीजों में काफी ज्यादा कॉम्प्रोमाइज करता है, यहां पे सेकेंडरी नॉइज कैंसिलेशन और दूसरी चीज अगर मैं बात करूं तो यहां पर जो इसका करियर एग्रीगेशन है, realme को यहां पर यह समझना चाहिए कि करियर एग्रीगेशन होना जरूरी है। realme x7 की बात करें तो उसमें करियर एग्रीगेशन आपको नहीं मिलता है। नो डाउट एक काफी अच्छा हैंडसेट है। उसके अलावा और भी हैंडसेट्स हैं जिसमें realme ने काफी बार सेकेंडरी नॉइज कैंसिलेशन नहीं दिया है, माइक काफी बार करियर एग्रीगेशन को हटा दिया है। और सबसे मेजर चीज जो आती है कि बजट सेंट्रिक फोन्स में आपको 3.5 mm जैक तो देना ही चाहिए, जो कि आप रेडमी से सीख सकते हैं। रेडमी के जितने भी हैंडसेट्स हैं जो बजट सेंट्रिक हैंडसेट्स हैं, सभी में आपको यहाँ पे 3.5 mm जैक देखने को मिलता है और मुझे लगता है कि Redmi यहाँ पर अपने कंज्यूमर को और मार्केट को ज्यादा बेहतर समझता है in comparison to Realme. Realme ने यहाँ पे 3.5 mm जैक कर दिया है, करियर एग्रीगेशन तक नहीं दिया है आपको realme x7 जैसे हैंडसेट्स में। तो मुझे काफी अफसोस लगता है और मुझे लगता है कि realme इन चीजों को समझना चाहिए। Realme को बैक टू बैक इतने सारे हैंडसेट्स लॉन्च करने से बढ़िया है कि यूआई पर अपना फोकस करे, उसको काफी ज्यादा ऑप्टिमाइजेशंस दे, अपने स्पेसिफिकेशंस पे काम करे, सीपीयू के जो क्लॉकिंग है उसको प्रॉपर करे ऑप्टिमाइज, ना कि उसको अंडर क्लॉक करके सिर्फ अच्छा परफॉर्मेंस दिखाने के लिए लोगों तक पहुंचाए। बाकी आपकी क्या राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और चैनल पर बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, क्योंकि मैं ऐसी मजेदार वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो ऐसे प्यार देते रहिए और बोलते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।